विजिट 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 विजिटो बिजनीस विजिटो फैमली विजिटो ये सर्विसिज में ऑन-लाइन भी प्रोवाइड करता हूँ उसके लिए आप मुझे वाटसप पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं मेरा वाटसप नमबर आपको स्क्रीन में और डिस्क्रेप्शन पर द देने वाला हूं कि आप visit visa online extension अगर करवाना चाहते हैं या फिल जवजात से गर आपने visa extend online करवाना है तो उसके लिए basic जो चीज है वो है insurance इंसुराइंस आपको करनी होती है insurance के बारे में इस वीडियो में मैं आपको details बताने वाला हूं कौन सी insurance best होती है किस rate में आपको insurance मिल जाएगी age अगर जादा हो तो insurance बहुत महंगी भी आती है insurance आपको कितने time की purchase करनी चाहिए और insurance आपकी अगर active नहीं है तो उसके लिए क्या करना चाहिए सारी जानकारी इस वीडियो में दूँगा चलिए वीडियो श्टार्ट करते हैं चैनल को subscribe वीडियो को share भी कर सकते हैं सबसे पहले हम बात करते हैं online visit visa extension के लिए कुछ basic चीज़े आपके पास में होनी चाहिए पहले वो चीज़े आप check करने फिर आप अपना visa online extension कर सकते हैं सबसे पहले आपका passport 6 month valid होना चाहिए अगर आपने अबसर से visa extend करना है तो passport जो है वो 6 month valid होना चाहिए जो लोग आपके visit visa पे आई हुए हैं उनका दूसरा आपका अबसर चल रहा हो तीसरा visa की fees आपने pay कर दी हो चोथा आपकी insurance active हो insurance आपने बना ली हो अब insurance का खेल यहाँ से सुरू होता है insurance आप बहुत सारी सौधी में company है जिनसे आप insurance purchase कर सकते हैं कुछ famous company के नाम मैं आपको बता रहा हूँ जैसे अलजाजी तकापुल है तवानिया है सौधी अर्बियन सील्ड है उसके बाद में आपका गल्फ यूनियन है आपका बूपा है और भी बहुत सारी company है जिनसे आप insurance buy कर सकते हैं सौधी family visit visa extension करने के लिए जो insurance online आप purchase करते हैं उस पे आप इलाज नहीं खरवा सकते medicine नहीं ले सकते दवाई नहीं ले सकते वो insurance सिर्फ और सिर्फ visa extension के काम आती है उसके लिए उससे सिर्फ आप अपना सो हजार रियाल की भी insurance मिल जाएगी जो बच्चे हैं या दर्मियानी एज के हैं उनकी insurance कम रेट में आती है जो बड़े हैं बुजुर्ग हैं 60 plus हैं 70 plus हैं 55 हैं 50 हैं उनकी insurance महंगी आती है ठीक है तो यही मैं आपको बता रहा हूँ कि जो दर्मियानी लोग हैं जिसे 25 साल 30 साल उनकी insurance आपको सस्ती मिलेगी जो लोग ज़्यादा age में हैं जैसे 50 plus है 55, 60, 70, 80, 90 उनकी insurance आपको महंगी मिलेगी insurance आप 2-3 तरीके से वाई कर सकते हैं पहला तरीका है आप online purchase कर सकते हैं insurance company के नाम में आपको पहले बता दिये थे उसके बाद में आप दूसरे तरीका है आप insurance company के थूरू direct company में जा के आप insurance ले सकते हैं इनके मकतब भी बने होते हैं उनके मकतब में जा के आप insurance purchase कर सकते हैं तीसरा तरीका आप मेरे से भी insurance buy कर सकते हैं हम डारेक्ट लिंक होते हैं कमपनियों के साथ में तो हम भी आपको insurance करवागे दे सकते हैं जो भी insurance जादा age वाली की मैं बात कर रहा हूं खास तोर पे जिनकी 50 साल 55 साल 60 70 साल age है उनकी insurance अगर महंगी आ रही है आपको show कर रहा है system पे उनकी insurance तीन सो रियाल, पान सो रियाल, छे सो रियाल, आठ सो रियाल उसके लिए आप मुझे definitely वाटसप पर contact कर सकते हैं इंशालला हाफ प्राइज में मैं आपको कोसिस करूँगा कि insurance आपको बना करके दे दू company के थूरू आपकी insurance active करवा दूँ जो भी rate आपको show कर रहा है मैं कम से कम कोसिस करूँगा कि कम से कम rate में आपको insurance update करके दे दी जाए आप उससे आसानी से अपना visa extension कर सकते हैं जो दर्म्यानी age के हैं या बच्चे हैं उनकी insurance भी आप मेरे पास से ले सकते हैं उनका rate में कोई ज़्यादा differences नहीं होगा उसमें जो भी rate है उसमें अपना जो भी insurance बनाने का service charge होगा वो add करके आपको insurance बनाके दे देंगे ठीक है लेकिन एक चीज बहुत ही ध्यान से आप सुनियेगा insurance का जो भी payment होगा वो आपको online 100% transfer करना पड़ेगा मैं आपको account जो भी दूँगा उसमें आपने payment 100% transfer करना है यह नहीं कि आप महापर आगा bargaining करेंगे कि यह insurance जो है आप active कर दें हम आपको फिर payment कर देंगे यह है वो है तो यह सब प्लीज मत कीजिएगा अगर आपको insurance चाहिए तो payment आपको पूरा करना पड़ेगा payment आप online transaction कर सकते हैं कोई दिक्कत नहीं एक में यहाँ पर guarantee लेता हूँ पहला आपकी 100% insurance बनेगी जैन्वन तरीके से बनेगी आप अपना visa आसानी से extend कर सकते हैं दूसरी चीज अगर insurance एक परसंट भी आपकी ना बनी या फिर insurance आपके अक्टिव ना हुई कोई पैसा आपसे नहीं लिया जाएगा तो कुछ भी आगे insurance को लेकर करके आपका सवाल हो question हो query हो आप मुझे comment कर सकते हैं वीडियो में पूछ सकते हैं लेकिन जो interested है जिनको insurance चाहिए वो मुझे whatsapp पर contact कर सकते हैं insurance बनाने के लिए documents की ज़रूत पड़ेगी आपका अबशर का screenshot वीजा कोपी पासपोर्ट कोपी यह documents मुझे insurance बनाने के लिए लाजमी चाहिए होंगे तो वह आप मुझे forward करें rate मेरे से confirm कर लें टामिट वेस दे insurance आपके active कुछ ही time में हो जाएगी साथी साथ अगर अबशर से आपका visa extend नहीं हो रहा है तो आप उसके लिए भी मुझे whatsapp पर contact कर सकते हैं पहली extension हो दूसरी हो तीसरी हो चोती हो पांच वी च्छटी हो कोई भी extension हो even अगर family visit visit से अलग भी है personal visit है business visit है उसके लिए भी आप मुझे contact कर सकते हैं online extension services में काफी लंबे time से provide कर रहा हो अगर आपको rate suitable लगते हैं तो आप मेरे से online extension करवा सकते हैं कारी जानकारी मेंने insurance के regarding इस वीडियो में दे दिये कोई भी आपका question हो query हो सवाल हो आप मेरे से पूछ सकते हैं मिलते हैं को नई वीडियो में तब तक के लिए अपना ख्याल रखिये खुदा अफीस